तर मेरा नाम प्रदीव सिंग के और मैं जिला सिर्मौर से दूजरा शेतर शिलाई से आए हैं कलम सुगर दस बजे से करे बाहर बैठे थे और उसके बाद हम अंदर हॉल में चले गए ते सेक्टरिए थे और उसके बाद हमें बोला जा रहा थे कि CM साब थोड़ी दियर में आने हो लेकिन CM साब रात के 10 वजे तक नहीं आए और बाद ने हमें बोला गया कि 10-12 बंदे जो है ओक ओबर मिलने आज़ा उसके बाद 10-12 बंदे जो है यहां मिलने आते हैं उनसे और उन्हें आश्वसन मि हमारे ट्राइबल मिनिस्टर श्री जगसिंग नेगी जी हमारे सोलन से जो मंतरी है धनीराम शांडिल जी और तीसरे मंतरी है चंदर कुमार जी तीन मंतरियों ने जो है मना कर दिया कि आपके अपोज गया हमारी केबिनेट में जो फाइल गई थी उसको अपोज किया तो हम जाते हैं सबसे पहले तम मुख्य मंत्री जी से पूछना जाते हैं कि जो तीन मंत्री हैं क्या वो मुख्य मंत्री जी से उपर है या आपकी बात को क्यों अंसुना कर रहे हूं दूसरी बात मुख्य मंत्री जी ने बोली कि कुछ अधिकारी भी जो है इसमें अडिंगा डाल र रहे हैं बड़ी मुश्किल से हमारा जो यह मैटर है वो सुप्रीम कोड तक जाके जो है सॉल्व हुआ है उसके बाब जू जब सॉल्व हो गया है सरकार सरकार में जो हमारे मानेनीय मुख्यमंत्री महोदे जी ने कहीं बार गोशना किया है बड़े-बड़े मंचों से गोशना कि आपका रिजल्ट जो है एक महीने के अंदर अंदर हम दे रहे हैं एक महीना बीद गया दो महीने बीद गये आज जो है सुप्रीम कोड की जज्जमेंट को जो है तीन महीने होने वाले कुछ दिन बचे मातर तो आखिर क्या सरवोचो न्याले से जो जो है उनकी बात को भी जो है अंसुना किया जा रहा है हाई कोट की बात को भी अंसुना किया जा रहा है ऐसा क्यों हो रहा है क्या हिमाचल प्रदेश में क्या लोकतंत्र नहीं है क्या नहीं बचा है लोकतंत्र हिमाचल प्रदेश में आज देख लो आप कितने बचे यहां सड को बैठे कल राज को हम 10 बजे 11 बजे के आज पास जो है सेक्टरेट से निकले हैं और आज फिर सुबा यहां पे आ गए हैं अभी भी हमारे कुछ बंदे अमारे साथ ही जो है अंदर मुख्य मंतरी जी से मिलने गए हैं अभी उन्होंने फिर दुबारा बुलाया है आज देखते हैं उसके बाद क्या से मिलता है और आज के बाद जो है हमारी अंतिम यात्रा है आज यहां हम कोई भी जो है इतना हमारे पास इतने पैसे भी नहीं है हमारे पास कि घर से मांग मांग के हम जो है शिम लाएं सभी बेरोजगार साथी हमारे आज सड़कों पर घूम रहे हैं इसका मुख्या कारण सभी जो है हमारी सरकार यह सरकार जो है हमें रोजगार नहीं देए पारे और मिया के मांग से में पता चला कि दो तिन मंत्री जो है इसमें मना कर रहे हैं कैबिने साब नहीं नहीं बोला है में मीडियम के माधियम से पता चला कि तीन मंत्री जो इसमें कैबिने में फाइल की थी उसको जो है आगे उसको अपोज कर रहे हैं सब्सक्राइब करें या परिवार के साथ इसके बाद सरह परिवार के साथ आएंगे जितने भी परिवार हैं हम सिरफ जेवाइटी 817 के अभियारती नहीं है 949 है 930 है 965 है एक हजार तीन है इतने सारे पोस्ट कोड है सब पोस्ट कोड के जो अभियारती जो से बाद मिलके जो है परिवार के साथ यहां पर धर्ना पे बैठेंगे और कोई चाहरे नहीं है हमारे साथ पास यहां पर बचा सरकार कि हम सस्ता में के तो आपको नोकरी देंगे JOHN कि आज सरकार को एक साल हो चुका है जेड बने लग तो मुझे नहीं लग रारकी अभी तक में कुछं काम हुआ है यह हमारी समस्या को सुना गया नहीं सुना गया बिल्कुल भी नहीं सुना गया तो सब परतारित है मांसी कि रूप से बहुत परतारिस है बच्चे को इसके अंडरी ऑप्षिन भी रही है क्या करेंगे सर क्या ऑप्षिन है कोई ऑप्षिन नीए है ठीक है उनकी मुलाकात हो की और हम कोशिश कर रहे हैं कि उनका परिणाम निकले कानूनी पहलों पर पूरी तरह गौर करने के बाद ही बाइस की चुटती कर्दी है संट्र परिश प्षिन ने करना है?